नवश्कार नूजरू में आप सभी का स्वागत है उत्तर प्रतेश विधानसवाद चुनाओं से पहले कॉंग्रेस को लग सकता है बड़ा छटका क्योंकि उसके वरिष्ट नेता सलमान खुर्षीद ने हिंदुत्तु पर किया है तगड़ा परहार अपनी पुस्तक में सलमान खुर्षीद हिंदुत्तु पर कैसे भढ़के हैं यह आपको विस्तार से बताएंगे और साथ ही बात करेंगे कॉंग्रेस नेता दिग्विजय सिंग की जिनोंने कहा है कि हिंदुत्तु का हिंदु धर्म से कोई सम्मंद नहीं है सलमान खुर्षीद के खिलाफ दिल्ली पु पर सकति की बात है तो आपको बता-दें इसमें उन्होंने हिंदुत्तु की आतंकवाद से तुलना की है वैसे हिंदुत्तु को आतंक проп ao कि कॉंग्रेस ने पहली बार नहीं जूड़ा है भगवा आतंकवाद हिंदु आतंकवाद जैसे शबड़ Ā सिंग् और चिदमर्म ने पूर्व केंद्री मंत्री सल्मान खुर्षीत ने अपनी पुस्तक सन्राइच ओवर अयुध्या में कथित रूप से हिंदुत्यू की तुलना आइस आइस और बोको हराम जैसे आतंकवादी संग्ठनों से करते वे कहा है कि हिंदुत्यू साधू संतों के सनातन और प्राचीन ह किनारे लगा रहा है जो कि हर तरीके से आइस आइस और बोको हराम जैसे जिहादी इसलामी संग्ठनों के जैसा है सल्मान खुर्षीत ने आयुध्या विवाद पर अदालती फैसले पर कहा है कि इसको लेकर समाज में बटवारे की इस्तिती थी लेकिन उस्तम नेले ने उसक की पार्टी का उत्सव है इस पुस्तक के विमोचन कारिक्याम को समधित करते वे कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता दिग्विजा सिंग ने राष्ट्रिय स्यमसिवक संग और भार्ती अंता पार्टी पर तीखा प्रहार करते वे कहा कि देश में हिंदू खत्रे में नहीं है ब कि फैजाबाद की अदालत में भूमी का विवात था लेकिन विश्विंदू परिशद बजरंग दल और आरेसस ने कभी इसको मुद्दा नहीं बनाया था और जब उनका 1984 में दो सीटों पर आकर वे सिमट गए तो उन्होंने इसे राष्टी स्तर पर मुद्दा बनाने का न सोशलिजम नाइंटीनएटीफ़ में फेल हो गया था इसलिए उन्हें फिर से जो हाट कोर फिनेटिक डिलिजस्ट फंडमेंटलिजम जिससे राष्टी सोयम सेवक्स संग और उसकी विचारधारा जानी जाती है उस रास्ते पर चलने के लिए उन्हें मजबूर कर दिया अडवानी जी की रत यात्रा समाज को जोड़ने वाली यात्रा नहीं थी तोड़ने वाली यात्रा थी और जहां वो गए उन्होंने नफरत का बीज बोते चले गए धार्मिक उन्माज विचारधारा का जीन जब तक बोतल में बंद रहता है तब तक शांती रहती है जिस दिन निकल जाता है उस जिन को वापस बोतल में डालना असंभव है और यह जीन अड़वानी जी की यात्रा से नान केवल निकला लेकिन उसने पूरे देश में एक माहौल सामप्रदाइक उन्माद का फैला कर हमारे सामने प्रस्तुत किया हिंदुत उशब्द के बारे में मुझे इस बात का दुख है कि मीडिया भी हिंदुत को हिंदु धर्म से जोड़ता है जबकि हिंदुत का हिंदु धर्म से कोई लेना देना नहीं है सनातनी परंपराओं से कोई लेना देना नहीं है और यह मूल सनातनी परंपराओं और विचारधाराओं के ठीक विपरीत है सावरकर जी कोई धार्मिक व्यक्ति नहीं थे उन्हेंनों यहां तक कहा था कि गव माता को माता क्यों मानते हो और उन्हें के इतराज नहीं था गवमास खाने के लिए कि तो सावरकर जी को जन्होंने की हिंदुत को हिंदू आइडेंटिटी को इस्टैबलिश करने के लिए उन्होंने हिंदुत का शब्द विलाए और उसके कारण लोगों में भ्रम फैल गया जिसे की प्रचार तंत्र और प्रचार तंत्र में राष्टी स्विमिंग स्रवंग संग को कोई जीतना बड़ा मुश्किल है क्योंकि अफवा फैलाना और अफवा को आखरी दम तक ले जाना उनसे बहतर कोई जानता नहीं है और आज की युग में यहां सोशल मीडिया और इंटर्नेट है उसमें तो यह ऐसा एक हत्यार उनके हाथ में आ गया है जो की अकार्ट सावित होता चला जा रहा है इस विवोचन कारकम में विवादित पयान देने से कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता और पूरु ग्रहमंत्री पीछे दम्रम भी पीछे न हिंदू बहु को एक मुस्लिम परिवार में खोशी से रहता हुआ दिखाया गया यही नहीं अयुद्या मामले पर उच्तम न्याले के फैसले पर एक तरह से सवाल उठाते वे उन्होंने कहा इस फैसले का कानूनी आधार बहुत संकीन है बहुत पतली सी रेखा है लेकिन समय बीतने के साथ ही दोनों पक्षों ने इसे स्विकार किया उन्होंने कहा दोनों पक्षों ने स्विकार किया इसलिए यह सही फैसला है ऐसा नहीं है कि यह सही फैसला था इसलिए दोनों पक्षों ने स्विकार किया यहीं नहीं चिदम्रम तो यहां तक बोल गए जैसे जैसी को आने में फिर वो फिर ये लगा कि ये तो बहुत जल्दी फैसला आने वाला है खर जो भी है फैसला आ गया फैसला आया उसको पढ़ा पंद्रोसव पेजिस का फैसला है उसको पढ़ा समझने की कोशिश करी फिर से पढ़ा फिर समझने की कोशिश की तब तक लोग अपने अ तेसा अपनेमंदिर बनवा दिया. पड़ा नहीं, समझा नहीं कि सुप्रीम कौर्टने क्या किया, क्यों किया, कैसे मेरे लिए, यह मेरे एक दायद बनता है, कि मैं इस समझह classy क्या से संबंदित हों, स्कौर्टने जो किया है, वो क्या है आखर और क्या उसमें तुटी है के नहीं है और मैंने माना कि एक अच्छा फैसला है एक बहुत अच्छा जड़्मंट है और आज के हालात हमारे जो हमारे देश में हैं उनमें मरहम लगाने का एक एक रास्ता है उन पर मरहम लगे और ऐसी बात फिर ना हो इसका एक प्रयास है अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके